एक फिल्म बनाने के लिए हीरो हीरोईन का जितना महतोपूर्ण रोल होता है उतना ही महतोपूर्ण रोल होता है कैमेरामेन का, मेकप आर्टिस्ट का, लेखक निर्माताओं का, बुम ओपरेटर और स्पोर्ड बॉइज का पड़दे के उपर दिखने वाले लोगों को तो सब लोग जानते है लेकिन पड़दे के पीछे काम कर रहे लोगों के बारे में जानने की उत्सुकता कोई नहीं दिखाता आज हम कैमेरे के पीछे काम कर रहे हैं लोग यानि कैमेरामेन, मेकप आर्टिस्ट, लेखक निर्माता, बूम उपरेटर, स्पोर्ट बॉइ जैसे लोगों को कितना पेशा मिलता है ये जानने वाले हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, मैं हूँ अथरवशेंडे और आप देख रहे हैं ग्यान टाइम सबसे पहले जानते हैं कैमेरामेन कितना कमाता है पेशकेल.com के अनुसार, होल्यूड में कैमेरा ओपरेटर सालाना 35 से 40 लाग रुपए कमाता है लेकिन अगर फिल्म बड़े बजट की हो, तो कैमेरा ओपरेटर की सालाना इंकम एक करोड से ज्यादा भी हो सकती है अब जानते हैं मेकप आर्टिस्ट के बारे में, मेकप आर्टिस्ट जो की हीरो हीरोईन का मेकप करने के लिए होते है, ये प्रति घंटा लगबक 4,000 रुपए लेते है यानि उनकी एक साल की ओसत कमाई लगबक 60 लाग रुपए हो सकती है पेस्केल.com के अनुसार एक मेकप आर्टिस्ट प्रति घंटा 1100 से 1300 रुपए लेता है इसके बाद जानते हैं बूम आपरेटर के बारे में बूम आपरेटर वो होता है जो माइक्रोफोन को अभिनेताओं के सिर के उपर रखने का काम करता है होलिवड रिपोर्ट के अनुसार एक बूम आपरेटर कम बजट वाली फिल्म के लिए 28 से 30 रुपए एक स्टूडियो फिल्म के लिए 55 से 57 रुपए और एक बड़े बजट वाली फिल्म के लिए 90 से 95 रुपए चार्ज करता है इसके बाद जानते हैं लेखक के बारे में हॉलिवड रिपोर्ट के अनुसार और उन सौरकिन जैसे बड़े लेखक प्रती स्क्रिप्ट के लिए 23 करोड से लेकर 40 करोड रुपए चार्ज करते है लेकिन जो मिडल क्लास लेखक होते है उड़की आसत साला ना कमाई 55 से लेक ग्रिप का काम होता है कैमेरा और लाइटिंग को सपोर्ट करने के लिए आवश्च सभी उपकरनों का निर्मान करना और देखरे करना जिसमें कैमेरा लाइटिंग क्रेण जैसी चीजें शामिल होती है हॉलिवड रिपर्ट के अनुसार कम बजट वाली फिल्मों पर काम करन लोगों के बारे में है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करे शेर करे और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक मिलाए रखिये ग्यान टाइम से हाथ धन्यवाद